आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
How many terms of the A P 9, 17, 25 must be taken a give a sum of 636। ठीक है, तो यहाँ पर कह रहा है how many terms of the A P must be taken to give a sum. तो मतलब बेसिकली हमें एस एन दे रखा है 636, ए दे रखा है 9, डी कितना दे रखा है 8। ओके, अब वो कह रहा है कि एन निकालना है, सिंपल सी बात, तो लगा दो formula S N equal to N by two bracket two A plus N minus one into D. तो one, uh, six thirty six is equal to N by two, two into nine plus N minus one into D. ठीक है, अब इसको कैलकुलेट करते हैं, 2 से मल्टीप्लाई कर, छः दूनी बारह, अच्छा 2 से क्यों ही मल्टीप्लाई करना है, 2 से अंदर डिवाइड कर दो, बहुत बढ़िया। 636 is equal to N, 2 का अंदर ले जाएंगे तो एन, 2 से 2 कट गया और 4, तो फोर एन माइनस फोर, ठीक है, तो N four N plus five and this is equal to 636। अब अपने पास एक तरीके से या तो गेस कर करके वैल्यूज पुट कर लो एन की, या फिर एक क्वाड्रेटिक बना लो, वहाँ से काम कर लो। तो 636 को आपने एक तरीके से इसको फैक्टराइज किया तो 4 से किया, चार एकम चार, दो गया तो चार पंजे बीस, चार नाम छत्तीस। अब ये किससे होगा, हम्म, 3 से हो जाएगा, तीन पाँच पंद्रह, तीन तिरक नौ। अब ये किसी से नहीं होगा, ये 53 से ही होगा, है ना, 53 से ही होगा अपने पास। तो एन की जगह मैंने 7 लिया, सपोज करो, नहीं 12 है ना, एन की जगह 12 लिया मैंने क्योंकि ये इनका मल्टीप्लिकेशन 12, तो 12 यहाँ पुट करके देखो तो 12 और 4 इंटू बारह प्लस फाइव, क्या ये 53 आ रहा है, बारह चौक अड़तालीस प्लस पाँच, 53 आ रहा है, तो बिल्कुल कंफर्म हो चुका है कि एन हमारा आ चुका है कितना, 12। इसको फैक्टराइज करके गेस करके देख लिया।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।